जय श्री कृष्ण, राधे राधे सभी को। और आज आपको बता दें कि मेरे सात लाला और एक लाली, ठीक है? तो ये रहे हमारे कन्हैया। और जब ये इस तरह की ड्रेस पहनते हैं तो सब आ जाते हैं झूले में। ये देखिए, ये रहे कृष्ण हरि, ये बैठी है हमारी लाडली। उन्होंने जो है वुलन में ही फ्रॉक पहनी है, उसके ऊपर भी उन्होंने एक और वुलन में ड्रेस पहना है, क्योंकि देखिए ठंड है, थोड़ा उसका बचाव ज़रूरी है और इस समय पे। और अब आई मेन बात, मिलिए यशोदा नंदन जी से। ये देखिए, ये रहे यशोदा नंदन आप सबके सामने। ये देखिए, इनका पूरा स्वरूप बदल चुका है, इनका हाथ भी हमने सही करवा दिया है। और इनके बारे में मैं और बातें आपको दूसरे वीडियो में बताऊंगी। तो देखिए कैसे लग रहे हैं यशोदा नंदन। पहले तो आप इन्हीं को देखिए, आज स्पेशल वीडियो इन्हीं के लिए बनाया है। और इनके आज जो है आने की खुशी में इनकी पसंद की <clears throat> dish बना रहे हैं। डिश मतलब जो इनको पसंद है, मीठा बना रहे हैं और भोग प्रसादी बन रही है, तो इनकी पसंद की बनाने की कोशिश कर रही हूँ। तो अब ये रहे यशोदा नंदन। देखिए काफ़ी सारा चंदन लगवाया है उन्होंने आज। पूरी तरह से उनका गृह प्रवेश जो है कल ही के दिन हुआ, क्योंकि गोपाष्टमी को जब लाला आए थे तो उनके हाथ में चोट थी और स्वागत तो हमने पूर्ण रूप से किया था, लेकिन कल एकादशी को वो पूर्ण रूप से स्वस्थ हो गए, सही हो गए, उनका हाथ सही हो गया। उनकी आंखें भी जो हैं हमने लगवा दी, क्योंकि वो आंखें उनकी टूट गई थी, छोटी थी मतलब टूट चुकी थी वो, और ये आंखें जो हैं प्रभु ने ली हैं। और इस प्रकार वो पूर्ण रूप से हमने ये श्रृंगार फिर उनका किया है। तो ये हमारे कन्हैया जो है पूर्ण हो गए हैं। और इनका नाम तो आपको पता ही है, ये यशोदा नंदन है। और इनके बारे में मैं कुछ और बताना चाहूँगी आपको। देखिए, बहुत सारे भक्त मुझे लिखते रहते हैं कि क्या हमको लड्डू गोपाल जो खंडित हो जाते हैं, हाथ टूट जाता है, पैर टूट जाता है या आंखें निकल जाती है, उनका कलर निकल गया है। देखिए, कुछ भी होने दीजिए, आपको उनको सही करवाना है और सही करवाने की जिम्मेदारी आपकी स्वयं की है। आप उनको सही करवाइए, जैसे हम इलाज कराते हैं इनके भी इलाज होते हैं। देखिए, आप हाथ को कई तरीके से उनका सही करवा सकते हैं। अब उनको कष्ट, जिस वक्त आप जिस तरह के विग्रह में जब चोट लग जाती है तो आप प्रभु से हमेशा प्रार्थना करें कि प्रभु आप इस विग्रह, श्री विग्रह में अभी इस समय मत बैठिए, आप किसी अदर विग्रह में उनको बैठने की प्रार्थना करिए ताकि उनको चोट और तकलीफ ना हो।
ठीक है? फिर आप उनका ट्रीटमेंट करवाइए। अब देखिए, जब हमारे एक मानव का ट्रीटमेंट होता है तो हमको एक इंजेक्शन लगाया जाता है जिससे कि हमें दर्द ना हो। और हमारे पास इंजेक्शन की जगह पे क्या है? प्रार्थना। भगवान से विनती करना कि प्रभु, अब आप इस श्री विग्रह से हट जाइए, क्योंकि जिस वक्त उनको चोट लगी है, वो चोट तो उन्होंने सहन कर ली, लेकिन जब आप सही करवाओगे तभी उनको चोट लगेगी ना। तो इसलिए उनसे आप प्रार्थना करिए और वो उनका इंजेक्शन ही है एक तरह से। और फिर उसके बाद आप उनको सुनार के पास भी जाके चांदी से भी, सोने से भी या नॉर्मल जिस धातु के प्रभु है, उससे भी उनको, उनके हाथ को जुड़वा दीजिए। और ये कहीं पर भी अवेलेबल हो जाते हैं जब आपको मेहनत करनी पड़ेगी। देखिए, हमें भी नहीं पता था कि ये कैसे होंगे, लेकिन हम पूरा सुबह से निकले थे और शाम को सात बजे घर आए थे, क्योंकि मैंने ये सोच के गई थी कि आज लाला को सही करवाना ही है, कोशिश यही करनी है। तो हम पूर्ण रूप से उनको लेके गए और हमने जब उनको दिखाया तो इस प्रकार से मतलब हमने जो सोचा, विश्वास था कि लाला सही हो जाएँगे, तो लाला पूर्ण रूप से कल जो है सही हो गए। ठीक है जी? तो ये इस तरह के विश्वास और आस्था के साथ आप उनको सही करवाइए, उनकी आँखें लगवाइए, आप उनका कलर भी चेंज करवा सकते हैं। कलर चेंज का मतलब आप उनको अलग तरीके का रंग रूप दे दीजिए ताकि आप दोबारा से उन्हें पूजा में शामिल कर सकें। देखिए, उनको विसर्जन करने से बेहतर है आप पुनः उनको सेवा में लाइए। इस तरह से विसर्जन करना ठीक नहीं होता है। अब बहुत सारे लोग कहते हैं कि ऐसे बोला जाता है, पर मेरी आत्मा नहीं मानती है, क्योंकि मुझे नहीं लगता जो चीज़ जीवंत है जब तक हम पूजा पाठ कर रहे हैं। वैसे तो हम कहते हैं कि ये लाला हैं और लाला के रूप में जब प्रेम कर रहे हैं तो लाला को चोट लगेगी, हाथ टूट गया तो वो तो अरे तो वो खंडित कैसे हो गए, ये सोच के देखिए आप। सबसे पहली बात तो मैं एक चीज़ बता दूँ पूर्ण रूप से कि भगवान कभी खंडित नहीं हो सकते, वो पूर्ण पूर्ण है, वो कभी भी पूर्ण है, कभी प्रभु खंडित नहीं हो सकते। इंसान खंडित हो सकता है, टूट सकता है, सब कुछ हो सकता है, लेकिन ईश्वर सर्वशक्तिमान है, वो पिता है, परमेश्वर है, वो मात है, वो सर्वशक्तिमान है। तो आप बताइए वो खंडित कैसे हो सकते हैं? कभी नहीं हो सकते। ये जो चीज़ चली आ रही है उसी के कारण आज ऐसा हो गया है कि जब हम घर से बाहर निकलते हैं तो हमें कहीं ना कहीं देखिए इधर प्रभु बैठे हैं, उधर बैठे हैं, ये टूट गई है, वो टूट गया है, खंडित हो गए हैं, प्रभु की अवहेलना हो रही है। ये बिल्कुल ठीक नहीं है, ये बिल्कुल सही नहीं है। इस प्रकार से मुझे बहुत कष्ट होता है जब मैं इधर उधर भगवान को ऐसे देखती हूँ।
उसके लिए भी मेरे मन में एक उपाय आया है, जो मैं जल्द ही आप सबके साथ जो है शेयर करूँगी। और अगर आपको लगता है कि वो सही है तो आप भी उसका समर्थन करके हम उस चीज़ को धीरे धीरे ही सही, लेकिन कुछ तो कर सकते हैं। जो चीज़ सही नहीं है, उसको सुधारने का दायित्व तो एक भक्त का होता है। तो उसे करने का हम सब प्रयास करेंगे और उस प्रयास से शायद प्रभु को हमारी ये सेवा पसंद आ जाए। हमेशा हमें प्रभु से कुछ लेना नहीं है, हम सबको सिर्फ प्रभु को प्रेम दिखाना है हमारा, और वो प्रेम दिखाने के बहुत सारे तरीके हैं। और ये जो अब मैंने एक ज़िम्मा लिया है, वो भी मुझे लगता है कि ये ज़िम्मा हमारा परिवार ले रहा है कि अगर अब के बाद से कहीं भी हमें लड्डू गोपाल इस अवस्था में मिलेंगे तो हम उसे बिना सोचे समझे हमारे घर लेकर आएंगे। और ये आज से हमारा संकल्प है कि जब भी लड्डू गोपाल हमें इस अवस्था में मिलते हैं कि उनको कहीं भी प्रॉब्लम है, खंडित हैं या कुछ भी है, हम उन्हें अपने घर लाएंगे, उनका ट्रीटमेंट करवाएंगे और उनको सेवा देंगे। और बाकी प्रभु की इच्छा जैसी होगी हम आगे वही चीज़ करते जाएंगे। जब तक हम जीवित हैं हम ये कार्य जो है करते चले जाएंगे। और इस सेवा का और इस तरीके का आप भी अपने जीवन में संकल्प लेकर प्रभु के लिए सेवा का योगदान कर सकते हैं। आपको भी कभी भी लड्डू गोपाल इस तरह की अवस्था में कहीं भी मिलते हैं, आप लड्डू गोपाल को भगवान से प्रार्थना कर कर अपने पास लाइए, उनको सही करवाइए और उन्हीं की सेवा को आगे बढ़ाइए, क्योंकि प्रभु है, प्रभु तो कभी भी अपूर्ण नहीं होते, प्रभु पूर्ण ही पूर्ण होते हैं। तो इस तरह की सेवा मुझे लगता है कि प्रभु को बहुत ज़्यादा पसंद आएगी। देखिए, मत तो बहुत सारे होते हैं, लेकिन प्रभु से बड़ा मत कोई नहीं होता। अगर हमारी आत्मा इस बात को स्वीकार करती है, मैं किसी को फोर्स नहीं कर रही हूँ, लेकिन एक सलाह दे रही हूँ, अगर आपकी आत्मा और आपका विश्वास ये कहता है कि जो दिव्या कह रही है वो ठीक है, तो अवश्य अपने जीवन में अपनाइएगा और प्रभु को सेवा दीजिएगा। ये देखिए, अगर मैंने भी ये चीज़ सोची होती तो शायद आज इतना सुंदर लाला हमारे पास नहीं होता। ये देखो कितना सुंदर लाला आया है, और हमें नहीं पता हमारे इस जीवन का क्या उद्देश्य है, लेकिन अब समझ में आने लगा है उद्देश्य। हम जैसा खाएंगे हमारे लाला वैसा ही, मतलब ये समझ लो जैसा हमारा लाला हमें देगा, हम सूखा देगा हम सूखा खाएंगे, वो हमें बहुत अधिक देगा हम बहुत अधिक खाएंगे। जैसा हमारे से सेवा होगी, जैसा हमारी आर्थिक स्थिति रहेगी, जैसे प्रभु रखेंगे, हम उस अवस्था में भी उनकी सेवा करते जाएंगे। इस चीज़ का हमारे पूरे परिवार ने इस चीज़ को सोचा है और सोच समझ के हमें ये चीज़ समझ में आई कि ये जो प्रभु ने हमें निर्देश दिया है वो शायद यही निर्देश है।
अगर उन लड्डू गोपाल्स में से आने वाले भविष्य में कभी भी ऐसा होता है कि हमें कोई आज्ञा मिलती है प्रभु की तरफ़ से कि वो लड्डू गोपाल किसी भ, किसी भी भक्त को देना होगा तो हम स्वयं उसको उनके यहाँ पर पहुँचा भी देंगे, लेकिन बिना प्रभु की आज्ञा के नहीं। ये मैं नहीं जानती, ये सब प्रभु ही करेंगे, क्योंकि अब भी जो कर रहे हैं वो प्रभु कर रहे हैं। तो ये जिनको भी मेरी बात अच्छी लगे तो प्लीज़ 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 जहाँ भी आपको इस तरह की कहीं भी आपको लगता है कि आप उनकी सेवा कर पा रहे हैं और कोई सेवा नहीं कर पा रहा है तो आप इस चीज़ को ज़रूर करें। और एक बात हमेशा ध्यान रखें, कभी भी इस बात का घमंड अपने अंदर मत लाइएगा कि आप बहुत अच्छा कार्य कर रहे हैं और जिन्होंने छोड़ा उन्होंने गलत किया। नहीं, हो सकता है उनकी कोई भी कंडीशन रही हो, लेकिन मैं हर किसी से ये प्रार्थना करना चाहूँगी कि अगर आपको लगता है कि आप लड्डू गोपाल की सेवा पूर्ण रूप से नहीं कर पा रहे हैं और आपके बच्चे भी आने वाले समय में नहीं कर पाएँगे और आपको लगता है कि जीते जी आप उस चीज़ को मतलब किसी और को सेवा प्रदान करें तो ज़रूर करें, इससे भी आपको एक अच्छा फल प्राप्त होगा। ठीक है जी, मेरी मेरी यही सोच है, यही भावना मैंने आप सबके साथ आज व्यक्त कर दी है। तो ये मेरे लाला शायद चाहते हैं, लेकिन हमारा परिवार बहुत खुश है क्योंकि हमारे यहाँ जो भी लाला आ रहे हैं, मैं क्या बताऊँ, हमारे लिए तो हमारे भाग्य खुल रहे हैं। हमारे भाग्य इसलिए खुल रहे हैं कि जो चीज़ हमने कभी सोची नहीं, आज वो करने का हमें मौका मिलता जा रहा है। धन्यवाद प्रभु, और आप सब पर भी प्रभु खूब आशीर्वाद अपनाएँ और खूब सारा आशीर्वाद आप सब पर बिखेरें। मैं यही प्रार्थना हमारे लाला से करूँगी। वैसे तो मुझे लग रहा है लाला दस अवतार पूरे कंप्लीट इस घर में ज़रूर करने वाले हैं। बाकी प्रभु की इच्छा है। राधे राधे, खूब सारा प्यार आप सबको, खूब सारा प्यार।